Hello friends, welcome back in my new video. Myself S K Agarwal और आज अपन बात करेंगे बायोटेक्नोलॉजी एंड जेनेटिक इंजीनियरिंग से रिलेटेड सेकंड सीरीज, जिससे पहले भी अपन ने 50 क्वेश्चन के बारे में डिस्कस कर चुके हैं। अपन अभी जो 50 क्वेश्चन है उनके बारे में आगे डिस्कस करते हैं, क्योंकि काफ़ी स्टूडेंट्स ऐसे हैं जो बायोटेक्नोलॉजी क्वेश्चंस की डिमांड करते हैं और बायोटेक का जो पोर्शन होता है वो बॉटनी से रिलेटेड किसी भी एग्जाम में अपन बैठते हैं तो उसमें बायोटेक के क्वेश्चन काफ़ी देखने को मिलते हैं, या रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी से रिलेटेड या ट्रांसजेनिक प्लांट से रिलेटेड काफ़ी क्वेश्चंस देखने को मिलते हैं। तो चैनल पे यदि फर्स्ट टाइम आए हैं आप तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और अपने फ्रेंड्स को वीडियो को शेयर ज़रूर करें और वीडियो को लाइक ज़रूर करें। अभी अपन स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर 51 से। बीटी कॉटन कंटेन, तो बीटी कॉटन जो है एक पेस्टिसाइड के अगेंस्ट बनाया गया है, या फिर अपन कहें पेस्ट जो है भी है इंसेक्ट है उनके अगेंस्ट में बनाई गई एक क्रॉप है बीटी कॉटन, जिसमें क्राई जीन जो है उसको ट्रांसफ़र किया गया था कॉटन के अंदर, जो बेसिलस थ्रोजेनेसिस से लिया गया था। तो यहाँ पर बेसिलस थ्रोजेनेसिस से कौन सा जीन लिया गया है, तो क्राई जीन लिया गया है, जो एक क्रिस्टल प्रोटीन को सिंथेसिस करता है। और क्रिस्टल प्रोटीन जो है वो जो भी इंसेक्ट इन कॉटन को या कॉटन के प्लांट को खाता है, उस इंसेक्ट के जो इंटेस्टाइन है उसमें क्या होता है, चैनल के रूप में वर्क करता है, पोर का फॉर्मेशन करता है, जिसके कारण से वाटर एब्जॉर्प्शन अधिक होने के कारण से उसके इंटेस्टाइन है या उसकी बॉडी है वो फट जाती है, जिसके कारण से उस इंसेक्ट की डेथ हो जाती है। तो इंसेक्टिसाइड्स के रूप में क्राई जीन को यूज में लिया गया है। तो यहाँ पर इसका राइट आंसर बी आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं 52, given below are two statement, दो स्टेटमेंट दिए गए हैं। A foreign gene can be cloned into plasmid cloning vector, तो किसी भी फॉरेन जीन को अपन प्लाज्मिड के अंदर क्लोन कर सकते हैं। Second, cloning vector can be used for expression of foreign gene in bacterial system. Which of the following is correct. इसमें दो स्टेटमेंट दिए गए हैं, तो दोनों स्टेटमेंट में से दोनों के दोनों स्टेटमेंट कैसे हैं, राइट है, क्योंकि कोई भी फॉरेन जीन को अपन क्या करा सकते हैं, उसकी क्लोनिंग करा सकते हैं प्लाज्मिड के थ्रू, और डिजायर्ड वेक्टर को क्या कर सकते हैं या डिजायर्ड जीन को इस वेक्टर के अंदर एक्सप्रेस भी करा सकते हैं। तो यहाँ पर इसका राइट आंसर जो आ जाएगा ए आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं 53, for sustained expression of a transgene in the successive generation of a cell line. किसी भी जीन को, ट्रांसजेनिक जो जीन है उसको अपन क्या करना चाहते हैं, अगली पीढ़ी के अंदर भी वो आए, इसलिए उसको मेंटेन करना चाहते हैं सेल कल्चर लाइन के अंदर। The Ideal gene transfer can be obtain using, तो ऐसा कौन सा मेथड है जिसके थ्रू अपन ये यूज में ले सकते हैं? तो यहाँ पर दिया है adenovirus vector, plasmid DNA containing the transgene, only transgenic DNA, lentiviral vector. तो यहाँ पर जो एडिनोवायरस जो वेक्टर है या एडिनोवायरल वेक्टर कहें अपन, एक्सप्रेसिव वेक्टर के रूप में यूज़ में ले सकते हैं, जिसे एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन के अंदर भी इसको सेल लाइन के अंदर भी मेंटेन कर सकते हैं। तो इसमें जीन को एक्सप्रेस कराने के लिए और एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन में सक्सेसफुली ट्रांसफ़र होने के लिए एडिनोवायरल वेक्टर को यूज़ में ले सकते हैं। तो इसका राइट आंसर जो है वो आ जाएगा ए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, Agrobacterium tumefaciens also known as natural genetic engineer cause crown gall disease in plants. इसे अपन नेचुरल जेनेटिक बैक्टीरियल के रूप में भी जानते हैं और प्लांट के अंदर क्राउन गोल्ड डिजीज को कोज करता है। However when the same bacteria are use to raise transgenic plant, same ऐसा बैक्टीरिया अपन यूज में लेते हैं ट्रांसजेनिक प्लांट के लिए with improved agronomic traits, agronomic trait को इम्प्रूव करना चाहते हैं, नो सच ट्यूमर डिजीज, लेकिन उसमें सेम ट्यूमर ऐसी ऑब्जर्व नहीं होती है। Is due to, क्या कारण है? क्योंकि जब अपन इसमें ट्रांसफॉर्मेशन करते हैं तो उस टाइम अपन क्या करते हैं, हीट सोक मतलब हीट का ट्रीटमेंट जो यूज़ में लेते हैं उसके कारण से उनकी जो कैपेसिटी है वो क्या हो जाती है, डिस्ट्रॉय हो जाती है, जिसके कारण से उसमें ट्यूमर वगैरह देखने को नहीं मिलती है। तो इसका राइट आंसर आ जाएगा heat soaked during the transformation destroy virulence. Virulence की जो कैपेसिटी है वो क्या हो जाती है, डिस्ट्रॉय हो जाती है, इसलिए उसमें ट्यूमर देखने को नहीं मिलती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें 55, choose the correct sequence of event in a next generation sequencing technology based whole genome sequencing project. किसी भी होल जीनोम प्रोजेक्ट अपन सीक्वेंसिंग करना चाहते हैं, जीनोम सीक्वेंसिंग प्रोजेक्ट को करना चाहते हैं, तो कौन से सीक्वेंस को अपन फॉलो करेंगे? तो इसमें अपन देख सकते हैं इसमें अलग-अलग सीक्वेंस दी गई है। जैसे तो अपन देखें डीएनए एक्सट्रैक्शन, सबसे पहले डीएनए को एक्सट्रैक्ट करेंगे, शेयरिंग करेंगे, अडेप्टर लाइगेज करेंगे, और अडेप्टर लाइगेजन का मतलब अडेप्टर जो सीक्वेंस है उनको क्या करेंगे, दोनों साइडों से जोड़ेंगे। उसके बाद में उनका एम्प्लीफिकेशन लाइब्रेरी एम्प्लीफिकेशन करेंगे और उसके बाद में उनकी क्या करेंगे, सीक्वेंसिंग करेंगे, असेंबली करेंगे और उसको फिनिश करेंगे, एनोसन एनोटेशन और सबमिट टू जीन बैंक। तो ये जो सीक्वेंस है सी वाली, ये इस, इसमें राइट दी गई है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, which of the following is Carnoy fixation. Carnoy fixation एक डाई के लिए यूज में मेथड आने वाला एक मेथड है कार्नोय फिक्सेटिव, जिसमें एसिटिक एसिड और अल्कोहल को यूज में लिया जाता है। एसिटिक एसिड अनुपात अल्कोहल रेशियो दोनों को यूज में लिया जाता है, तो इसका राइट आंसर सी आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें 57, ampholytes are used in. Ampholytes क्या होते हैं कि कोई भी ज्यूटर आयंस हो जिनके ऊपर दोनों चार्ज प्रेजेंट हो, नेगेटिव और पॉजिटिव, तो वो एम्पोलाइट्स यूज में आते हैं। तो एम्पोलाइट्स यूज में आते हैं किसमें, पॉलीएक्रिलामाइड जेल के अंदर। तो ampholytes are used in polyacrylamide gel, इसका राइट आंसर आएगा सी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें 58, who showed that precipitation reaction indicate antigen similarity. Antigen की सिमिलरिटी के साथ में या एंटीजन के ही जैसे अपन देखें प्रिसिपिटेशन की रिएक्शन जो है वो किस, वो किसने देखी थी एंटीजन के साथ सिमिलरिटी प्रिसिपिटेशन की, तो वो देखी थी स्मिथ ने। इसका राइट आंसर आएगा बी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, ferric ammonium sulphate is a, ferric ammonium sulphate जो है वो किसके रूप में यूज में आता है, एक्ट एज ए मोर्डेंट के रूप में यूज में लिया जाता है। तो ये फेरिक अमोनियम सल्फेट एक मोर्डेंट के रूप में यूज में लिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें 60, an equilibrium between a liquid phase trapped inside the pore of stationary porous structure and mobile liquid phase is called. An equal, ये इक्विलिब्रियम कंडीशन दे रखी है कि कोई liquid phase trapped inside the pore of stationary porous structure, stationary जो पोरस स्ट्रक्चर है उसके अंदर ट्रैप्ड होती है liquid phase and mobile phase and mobile liquid phase is called. तो ये जो कंडीशन है वो देखने को मिलती है आयन एक्सचेंज क्रोमेटोग्राफी के अंदर। तो इसका राइट आंसर आ जाएगा ion exchange chromatography. Next question देखें 61, एनएमआर स्पेक्ट्रोस्कोपी is based on. तो एनएमआर स्पेक्ट्रोस्कोपी जो है वो किसके ऊपर बेस्ड होती है, एब्जॉर्प्शन के ऊपर बेस्ड होती है। तो इसका राइट आंसर आ जाएगा ए एब्जॉर्प्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, in electrophoresis if pH above isoelectric point, यदि पीएच जो है आइसोइलेक्ट्रिक पॉइंट से क्या हो, अधिक हो, then a protein will be, तो प्रोटीन किस साइड में मूव करती है। तो यहाँ पर आइसोइलेक्ट्रिक पॉइंट दिया गया है कि कोई भी ऐसी पीएच जिसके ऊपर उन एमिनो एसिड्स के जो या मॉलिक्यूल का जो चार्ज है वो क्या होता हो, न्यूट्रल होता हो या चार्ज जीरो होता हो, तो उस पीएच वैल्यू को अपन क्या कहते हैं, आइसोइलेक्ट्रिक आइसोइलेक्ट्रिक पॉइंट कहते हैं। तो पीएच जहाँ पर जाकर न्यूट्रल हो जाएगी, तो यहाँ पर दिए दिया गया है कि जहाँ पीएच न्यूट्रल हो रही है उसके ऊपर if pH above isoelectric point, pH क्या है, आइसोइलेक्ट्रिक पॉइंट से अधिक है, देन विल बी प्रोटीन, तो प्रोटीन माइग्रेट करेगी एनोड की तरफ। तो इसका राइट आंसर आ जाएगा migrate to anode, B option. Next question देखें 63, the most important property of an microscope is it power of resolution which is numerically equivalent to D and minimum distance between two distinguishable objects. D depend on the three parameter. इसमें जो D है वो तीन पैरामीटर पर डिपेंड करता है, the angular aperture alpha, the refractive index n and wavelength lambda of the incident light. Below are given few possible options to increase the resolution of microscope. तो इसमें कौन सी कंडीशन रहेगी जिसमें अपन देख सकते हैं कि इसमें माइक्रोस्कोप की रिजोल्यूशन जो पावर है वो अधिक हो सके। तो अपन देख सकते हैं पहला option decrease the value of lambda और इंक्रीज आइदर एन और अल्फा टू इम्प्रूव रिजोल्यूशन, ये राइट आंसर है इसका। Decrease the value of lambda, जैसे जैसे लेमडा की वैल्यू बढ़ती है वैसे वैसे रिजोल्यूशन बढ़ती है, मतलब डिक्रीज होती है लेमडा की वैल्यू तो, आ, रिजोल्यूशन बढ़ती है। Second option moving the objective lens closer to specimen will decrease sine alpha and improve the resolution, ये भी इसका राइट आंसर दिया गया है इसमें। और थर्ड दिया गया है using a medium with high, using a medium with high reflection index between the specimen and objective lens to improve the resolution, ये राइट नहीं है। Increase the wavelength of incident light to improve the resolution, यहाँ पर ऑप्शन दोनों बैठ रहे हैं सही, ए और बी, मतलब फर्स्ट एंड सेकंड, मतलब फर्स्ट और सेकंड नहीं बैठेगा इसमें। Second move the objective lens closer the specimen will be decrease, नहीं नहीं ये नहीं बैठेगा इसमें। आगे अपन देखें third option using a medium with high reflection index between the specimen and objective lens to improve the resolution, ये इसका राइट आंसर बैठेगा। तो यहाँ पर इसमें ऑप्शन बैठ रहा है वन और थर्ड, जिसमें दोनों जो करेक्टर हैं उनके अकॉर्डिंग रेजोल्यूशन पावर है वो बढ़ रही है, तो इसका राइट आंसर आ जाएगा फर्स्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं 64, a subtle vector is defined as.
शटल वेक्टर जो है उसको डिफाइन कैसे करेंगे। तो शटल वेक्टर क्या होते हैं? A plasmid capable replication in one organism, और शटल की वजह से कंडीशन होती है कि ये vector capable replicate into two organism. तो इसमें ऑप्शन दिया गया है plasmid capable accept only large DNA, plasmid incapable of replication in cell, plasmid capable of replication in two different organism. तो इनके ऑप्शन जो शटल वेक्टर है उसका ऑप्शन राइट आंसर जो है वो आ जाएगा डी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें 65, which one of the following increase the frequency of agrobacterium mediated genetic transformation. तो ट्रांसफॉर्मेशन अपन बात करें एग्रोबैक्टीरियम की, तो ट्रांस एग्रोबैक्टीरियम के इन्फेक्शन को अपन पढ़ते भी हैं कि जैसे कि कोई भी डाइकोट प्लांट को कट लगाते हैं तो उसमें से एक केमिकल सिक्रीट होता है जो एग्रोबैक्टीरियम को क्या करता है, अट्रैक्ट करता है इन्फेक्शन के लिए। तो वो जो केमिकल है वो कौन सा है, एसिटोसिरिंगोन है। तो एसिटोसिरिंगोन जो है वो एग्रोबैक्टीरियम इन्फेक्शन को क्या करता है, बढ़ाता है। तो इसका राइट आंसर जो है वो आ जाएगा बी, एसिटोसिरिंगोन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें 66, consider the following step during the recombinant DNA technology. तो रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी के दौरान अपन इनमें से सीक्वेंस देखते हैं कौन सी। तो इसमें सबसे पहले इसमें देखिए ऑप्शन दिया है breaking of donor DNA using restriction enzyme और culture of cloned bacterial containing the fragment of donor. सबसे पहले तो कोई भी डिजायर्ड जो डीएनए है उसको अपन क्या करेंगे, रेस्ट्रिक्शन एंजाइम से कट करेंगे, तो फर्स्ट ऑप्शन बैठेगा। उसके बाद में जिस वेक्टर में आपको डालना है उसको, उस वेक्टर को आइसोलेट करेंगे, तो थर्ड ऑप्शन दिया है आइसोलेशन ऑफ सुटेबल प्लाज्मिड, उसको आइसोलेट करेंगे। उसके बाद में उस प्लाज्मिड को क्या करेंगे अपन, कट करेंगे। इसमें दिया गया है, अ, insertion of recombinant DNA through cloning, fourth fifth option दिया गया है joint of donor DNA with a suitable plasmid. तो थर्ड ऑप्शन बैठेगा, जॉइंट, मतलब जो प्लाज्मिड और जो डीएनए है उन दोनों को आप क्या करोगे, डीएनए लाइगेज की सहायता से दोनों को जॉइंट करवा दोगे। उसके बाद में insertion of recombinant DNA through cloning, तो किसी रिकॉम्बिनेंट जो बना है अभी ये प्लाज्मिड इसको अपन इंसर्ट कर देंगे और लास्ट के अंदर आएगा जिसके अंदर जिस बैक्टीरिया में आपने इंसर्ट किया है उस बैक्टीरिया को अपन क्या कर लेंगे, कल्चर कर लेंगे। तो ये second option culture of cloning bacterial containing the fragment of donor DNA. तो इसमें सीक्वेंस आएगी फर्स्ट 3 5 4 और 2, इस हिसाब से ये सीक्वेंस बैठती है अपनी ऑप्शन नंबर सी में।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, one of the following is not associated with the gene cloning. इनमें से जीन क्लोनिंग से रिलेटेड कौन सी या कौन सा ऑप्शन नहीं है? प्लाज्मिड है, बैक्टीरियोफाज है, कॉस्मिड है, आर ये जो एस आर एन ए है ये नहीं है। तो इसका राइट आंसर आएगा सी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, 68, the polymerase chain reaction is a powerful technique to. तो पीसीआर के अपन जानते भी हैं जीन एम्प्लीफिकेशन में यूज में लेते हैं, सीधा सा बेसिक, बेसिक मेथड है। तो इसका राइट आंसर आ जाएगा बी, एम्पलीफाई जीन। अगला देखें 69, doctor Kary and Mullis was awarded Nobel prize in chemistry in 1993 for his work of. तो कैरी एंड मुलिस का अपन जानते भी हैं, पीसीआर के डिस्कवर करने वाले हैं, डिस्कवरी करने वाले हैं। तो यहाँ पर इसका राइट आंसर आ जाएगा polymerase chain reaction, B option. Next question देखें 70, DNA fingerprinting require only a mature, uh, mint quantity of DNA sample such as WBC of blood strain because. मतलब डीएनए फिंगर प्रिंटिंग करने के लिए एक छोटा सा सैंपल भी काफ़ी होता है। क्यों होता है? क्योंकि डब्ल्यूबीसी की किसी भी सेल हो, डब्ल्यूबीसी के सेल्स में डीएनए की जो कंटेंट है या डीएनए की जो मात्रा है वो काफ़ी अधिक संख्या में प्रेजेंट होती है। इसलिए अपन काफ़ी स्मॉल क्वांटिटी के अंदर भी अगर आपको सैंपल ब्लड मिलता है तो भी काफ़ी यूजेबल हो सकता है। तो इसमें ऑप्शन दिया गया है A, large quantity of DNA is available in WBC, so WBC is more suitable for DNA fingerprinting. इसमें ऑप्शन अपना राइट आंसर आ जाएगा ए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें 71, the maximum length of DNA that can be cloned within plasmid. Plasmid के अंदर कितने लेंथ डीएनए को आप म-, मतलब क्लोनिंग कर सकते हो? तो इसका राइट आंसर जो है वो आ जाएगा 15,000 बेस पेयर, मतलब 15 किलो बेस पेयर। तो इसका राइट आंसर आ जाएगा सी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, major disadvantage of using liposome as a target drug delivery vehicle. तो लिपोसोम क्या है? एक फैटी एसिड की सिंपल सिंगल लेयर से बनी हुई एक स्मॉल वेसिकल्स होती है। इन वेसिकल्स में किसी भी ड्रग को आप इसमें डालकर और उसको बॉडी के सेल इसको क्या कर लेती है, एब्जॉर्ब कर लेती है। तो liposome is a small vesicle of lipid, तो इसको यूज में लेते हैं। लेकिन इसका डिसएडवांटेज क्या है? तो इसका डिसएडवांटेज देख सकते हैं अपन, it get internalized by phagocytosis inside the lysosome.
जैसे अभी इसमें ऑप्शन और देखा, it is a very unstable and when low shelf life it get intercalated in cell membrane, its drug entrapment efficiency is very low. In options के अकॉर्डिंग देखना अपन आंसर मिल रहा है कि ये इंटरलाइज्ड बाय फेगोसाइटोसिस, मतलब अगर बाहर से सेल से कोई भी मटेरियल आता है तो उसको फेगो फेगोसाइटोसिस के द्वारा उसे डिस्ट्रॉय कर दिया जाता है। उसके अकॉर्डिंग इसकी सबसे बड़ी डिसएडवांटेज यही है कि फेगोसाइटोसिस जो सेल्स है या लाइसोसोम है उनको क्या कर लिया जाता है, डिस्ट्रॉय कर दिया जाता है। तो ये इसका एडवांटेज डिसएडवांटेज है क्योंकि इसको डिस्ट्रॉय कर दिया जाएगा लाइसोसोम के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, जंपिंग जीन अकर इन, तो जंपिंग जीन किसमें देखने को मिलता है? ओनली यूकैरियोट्स। वैसे तो जंपिंग जीन जो है वो ज़्यादा यूकैरियोट्स में देखने को मिलता है और प्रोकैरियोट्स में भी जो है अपन ट्रांसपोजेबल जो एलिमेंट्स हैं उनको देख सकते हैं, लेकिन ज़्यादा जो जंपिंग जीन है वो देखने को मिलता है यूकैरियोट्स में। तो यहाँ पर सी ऑप्शन इसमें अपन देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें अपन, which of the following technique is use for the amplification of DNA sequencing. तो डीएनए सीक्वेंसिंग को एम्पलीफाई करना है अपने को, तो अपन किससे कर सकते हैं? तो पॉलीमरेज चेन रिएक्शन। ये क्वेश्चन काफ़ी बार आ गया, सी ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें 75, one of the following is a diagnostic technique. Diagnostic technique कौन सी है? तो अपन देख सकते हैं टैम और सैम ये तो क्या है, माइक्रोस्कोप है, और यहाँ पर एलिजा जो है वो एड्स की डायग्नोसिस करने के लिए काम में आती है। तो यहाँ पर जो डायग्नोस्टिक टेक्निक है वो कौन सी है, एलिजा टेक्निक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, visualisation of DNA fragment is done after staining DNA with. तो डीएनए को अपन जब देखते हैं, जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस में विजुअलाइज करते हैं, तो उसको इथिडियम ब्रोमाइड से अपन पहले तो क्या करते हैं, स्टेन करते हैं, और इथिडियम ब्रोमाइड जो है वो अल्ट्रावायलेट की प्रेजेंस में क्या करता है, रेड या पिंक कलर का मतलब फ्लोरेसेंस शो करता है, जिसके कारण से अपने को डीएनए के जो जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस के ऊपर बैंड्स हैं वो दिखाई देते हैं। तो यहाँ पर ethidium bromide followed by ultraviolet light exposure, तो इसका अकॉर्डिंग राइट आंसर आ जाएगा सी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें 77, method of rapid sequencing of DNA up to length around 100 base pair was developed by. तो जो मतलब नॉर्मल सा क्वेश्चन पहले भी आया था, लास्ट वीडियो में भी देखा था अपन ने कि सबसे पहले डीएनए की जो सीक्वेंसिंग की थी या डीएनए को सबसे पहले आर्टिफिशियल सिंथेसिस किया था जीन को, वो किसने किया था, खुराना ने किया था। तो यहाँ पर इसका राइट आंसर आ जाएगा खुराना 77। लेकिन यहाँ पर दिया गया है a method rapid sequencing of DNA up to length around 100 base pair was developed. यहाँ पर सीक्वेंसिंग के बारे में पूछा है, अगर सिंथेसिस करने के लिए पूछता तो खुराना था, यहाँ पर सीक्वेंसिंग के बारे में पूछा है तो यहाँ पर आ जाएगा सेंगर मेथड। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, Most strains of Chlamydomonas are sensitive to streptomycin. Mostly जो क्लेमाइडोमोनास की स्ट्रेन होती है वो कैसी होती है, स्ट्रेप्टोमाइसिन एंटीबायोटिक के प्रति सेंसिटिव होती है। A particular strain require streptomycin in the culture medium. This streptomycin dependent on depends is due to, तो यहाँ पर प्लाज्मा जीन, क्योंकि जो अपन कहें क्लोरोप्लास्ट जो पाया जाता है उसके जो जीन्स होते हैं वो कैसे होते हैं, इनके प्रति रेजिस्टेंट होते हैं। तो इसका राइट आंसर जो है वो आ जाएगा प्लाज्मा जीन। 78 में फर्स्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें 79, the technique of insertion of a desired gene into DNA of plasmid vector is, तो किसी भी डिजायर्ड डीएनए को किसी वेक्टर के अंदर इंसर्ट करते हैं तो उसे अपन क्या कहते हैं, जीन ग्राफ्टिंग या जीन ड्राफ्टिंग कहते हैं। तो इसका राइट आंसर जो आ जाएगा वो आ जाएगा जीन ड्राफ्टिंग। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, Agrobacterium tumefaciens has the following plasmid. ये काफ़ी बार क्वेश्चन रिपीट हो चुका है कि एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमीफेशियंस के अंदर कौन सा प्लाज्मिड देखने को मिलता है, तो कौन सा प्लाज्मिड देखने को मिलता है, टी आई प्लाज्मिड देखने को मिलता है। तो इसका राइट आंसर आ जाएगा डी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, hybridoma technology is used the production of monoclonal antibody के लिए यूज में लिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, Southern blotting technique is used in molecular probe. Molecular probing के लिए यूज में आता है साउदर्न ब्लॉटिंग के अंदर तो डीएनए। तो इसका राइट आंसर आ जाएगा डीएनए। डीएनए डिटेक्शन के लिए यूज में आता है Southern blotting technique. Western blotting is a molecular beginning of, तो यहाँ पर वेस्टर्न ब्लॉटिंग किस लिए आता है यूज में, हमेशा प्रोटीन के लिए यूज में आता है। तो यहाँ पर 83 के अंदर अपन देखें तो राइट आंसर आ जाएगा ए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें 84, C D four, C D four जो है वो अपन करें बात करें टी हेल्पर सेल्स जो हैं उनके ऊपर प्रेजेंट होता है C D four complex. C D four based protein is to control. तो जो भी अपन ये कहें कि एड्स के जो वायरस एच आई वायरस है उनकी जो रिसेप्टर साइट होती हैं वो कहाँ पर पाई जाती है, सी डी फोर या टी हेल्पर सेल्स के ऊपर पाई जाती है, और उसके अगेंस्ट में कौन सी सेल्स कंट्रोल करती है उनको, सी डी फोर सेल्स। तो इसका राइट आंसर आ जाएगा एड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, beta lactam ring structure is present in, तो ये जो बीटा लैक्टम रिंग जो है वो किसमें देखने को मिलती है, पेनिसिलिन के अंदर देखने को मिलती है, पेनिसिलिन एंटीबायोटिक के अंदर देखने को मिलती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, the rapid method of inserting DNA into plant cell. Plant cell के अंदर आप रैपिड मेथड कौन सा देखना चाहते हो कि प्लांट सेल में डीएनए को इंसर्ट किया जा, जा सके फास्ट, तो वो अपन कर सकते हैं बायोलिस्टिक। तो 86 के अंदर, 86 में वैसे देखा जाए the rapid method of insertion DNA into plant cell, तो इसमें कौन सा कर सकते हैं? ट्रांसफॉर्मेशन, मतलब किसी भी डीएनए को इसके अंदर इंसर्ट कर सकते हैं किसी भी माइक्रो इंजेक्शन से मेथड के थ्रू। तो यहाँ पर इसमें ऑप्शन आ जाएगा ट्रांसफॉर्मेशन, प्लांट सेल्स में डीएनए को एंटर कराना, ट्रांसफॉर्मेशन, जिससे उसमें जैसे भी चेंजेस होगा उस प्लांट सेल को अपन आइडेंटिफाई कर सकते हैं। Next question, reverse transcriptase enzyme is required for the synthesis of DNA from RNA. ये अपन जानते भी हैं, reverse transcriptase C DNA library बनाने के लिए यूज में आता है। तो इसका राइट आंसर आ जाएगा DNA from RNA. Nobel Prize for artificial synthesis of gene was awarded by, तो मैंने पहले भी आपको डिस्कस किया था कि किसी भी जीन को जो आर्टिफिशियल सिंथेसिस किया था वो किसने किया था? खुराना ने किया था Nobel Prize artificial synthesis of gene. तो 88 का जो क्वेश्चन है उसका राइट आंसर जो आ जाएगा वो आ जाएगा खुराना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें 89, the transposons that move by a copy and paste mechanism is known as. तो कोई भी ट्रांसपोजोन है वो क्या करता है, एक अपनी कॉपी बनाता है आरएनए मीडिएटेड, और उस आरएनए से डीएनए बनाता है, उस डीएनए को एक जगह से दूसरी जगह पर ट्रांसफ़र कर सकता है। तो इसे कॉपी पेस्ट सिस्टम बोलते हैं। उस प्रकार के जो भी ट्रांसपोजोन्स हैं उनको क्या बोलते हैं, रिट्रो ट्रांसपोजोन्स बोलते हैं, और इसे आरएनए इंटरमीडिएट ट्रांसपोजोन्स के नाम से भी जानते हैं। तो इसका राइट आंसर जो है वो आ जाएगा सी। नेक्स्ट देखें क्यूटीएल क्वांटिटेटिव, यहाँ पर क्यूटीएल जो है एनालिसिस है वो किसी भी लोकस जो अपन बात करें किसी भी जीन के लोकस को आइडेंटिफाई करने के लिए यूज में लिया जाता मेथड है क्यूटीएल। तो यहाँ पर दिया गया है determine which gene are expressed at a development stage, identify chromosome region associated with a complex trait and a genetic map gene in bacterial virus. तो यहाँ पर अपन देख सकते हैं किसी भी जीन की जो लोकेशन उसको आइडेंटिफाई या उस जीन के एक्सप्रेशन को देख सकते हैं अपन क्यूटीएल टेस्ट के द्वारा एनालिसिस कर सकते हैं। तो यहाँ पर अपना ऑप्शन बैठेगा determine which gene are express at a development stage, तो इसका राइट आंसर आ जाएगा सी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, R F L P analysis is technique that, यहाँ पर आर एफ एल पी है use hybridization to detect specific DNA restriction fragment in a genomic DNA, is used to determine whether a gene is transcribed in specific cell, it used to detect genetic variation at the protein level, it used to amplify gene for protein. इसमें ऑप्शन बैठेगा अपना use a hybridization to detect specific DNA restriction fragment genomic DNA, क्योंकि इसमें रेस्ट्रिक्शन एंजाइम की सहायता से अपन छोटे-छोटे फ्रेगमेंट्स कट, कटिंग करते हैं, उन छोटे-छोटे फ्रेगमेंट्स को अपन जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस की सहायता से और लास्ट में उसको नाइट्रोसेल्यूलोज पेपर के ऊपर अपन क्या करते हैं, प्रोब की सहायता से आइडेंटिफाई करते हैं। तो इसका राइट आंसर आ जाएगा ए।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए 92, true statement about the retrotransposon include which of the following. Retrotransposon को अपन जानते भी हैं, आरएनए इंटरमीडिएट है, कॉपी पेस्ट के नाम से जानते हैं। They replicate through RNA mediated, सही है। They utilise reverse transcriptase for replication, RNA intermediate है तो, उम, रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज मेथड यूज में लेता है, सही है। अ, दे मे कंटेन इंट्रॉन्स और उनमें इंट्रॉन्स प्रेजेंट होते हैं, तो तीनों करेक्टर हैं वो सही हैं। तो इसके राइट आंसर जो बैठेगा वो D, A B C. Which of the following is having a proteinaceous infectious agent. इनमें से कौन सा एजेंट है जो प्रोटीन का बना हुआ है और कौन सी डिजीज कोज करता है? तो इसमें स्क्रेप डिजीज जो है वो किसके द्वारा कोज की जाती है? वो प्रियोन के द्वारा डिजीज, प्रियोन के द्वारा डिजीज। प्रियोन क्या है? एक इन्फेक्शियस प्रोटीन है या मिसफोल्डेड प्रोटीन है जिसमें डिजीज कोज करने की कैपेसिटी पाई जाती है। तो यहाँ पर स्क्रेप डिजीज। नेक्स्ट देखिए 94, which of the following plant has become an important research tool to plant molecular biologist. तो इनके लिए कौन सा प्लांट है जो ज़्यादा यूज में आता है रिसर्च के लिए? तो एराबिडोप्सिस थेलियाना, जो कॉमन अपन पढ़ते भी हैं। Next question 95, which of the following is involve in seedless water lemon production. Seedless water lemon production के लिए कौन सा मेथड अपन यूज में लेते हैं? तो विदाउट अपन यूँ कहें कि विदाउट जो फर्टिलाइजेशन है, अगर अपन यूँ मेथड, मेथड यूज में ले कि जिसमें सीड का प्रोडक्शन ना हो, तो विदाउट फर्टिलाइजेशन अपन ओवरी को डेवलप कर दे, तो यहाँ पर आ जाएगा एपोमिक्सिस विदाउट फर्टिलाइजेशन मेथड। तो ये ए ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें 96, choose the correct sequence of the following tools amplified applied in proteomics. Proteomics के अंदर कौन सी सीक्वेंस सबसे मतलब होता है? तो सबसे पहले प्रोटीन को आइसोलेट करेंगे अपन, फोर्थ ऑप्शन। फिर अपन इसमें ऑप्शन दिया गया है जैसे 96 में, 96 में सी ऑप्शन दिया गया है, फोर्थ और सेकंड का सेकंड, फिर आएगा आई ई एफ और फिर आएगा M A L D I और फिर आएगा एस ए डी फेज। तो इसका राइट आंसर जो है वो बैठेगा सी ऑप्शन, क्योंकि कुछ टेक्निक्स ऐसी हैं जो अपन ने मोस्टली यूज में नहीं आती है, इसलिए इतना आइडिया फिक्स बैठ नहीं रहा है इस क्वेश्चन का।
तो यहाँ पर अपना 97। Which of the following pair is not paired correctly, इनमें से कौन सा पेयर करेक्टली नहीं है? All family of repetitive, repetitive element lines, जबकि अपन जानते भी हैं जो रिपीटेटिव सीक्वेंस होती हैं या रेट्रो ट्रांसपोजोन्स होता है उनका एग्जाम्पल लाइन दिया गया है, तो यहाँ पर लाइन के साथ साथ कौन सा होता है, साइन भी होता है। तो यहाँ पर all family of repetitive element line नहीं, साइन भी होता है इसमें, तो ये नॉट मैच्ड। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, viral gene expression after T three bacteriophage infection is controlled by, किसके द्वारा कंट्रोल कर सकते हैं अपन? तो वो कंट्रोल कर सकते हैं रिप्रेसर मॉलिक्यूल की सहायता से। इसका राइट आंसर आ जाएगा रिप्रेसर मॉलिक्यूल। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें 99, a student wrote following statement regarding the comparison of restriction fragment length polymorphism RFLP, random amplified polymorphic DNA, amplified fragment length polymorphism AFLP and simple sequencing repeats SSR technique used for used for generating molecule marker, molecular marker in plants. All these techniques can be used for fingerprinting, detection. All detection of allelic variation can be achieved by RFLP, SSR. Use of radioisotope is required in RFLP and rapid, ये तो यूज में नहीं आएगा। PCR chain reaction is required for all techniques, नहीं ये भी यूज में नहीं आता क्योंकि पहली टेक्निक जो रेस्ट्रिक्शन फ्रेगमेंट लेंथ है उसमें यूज में नहीं आता। तो इसके अकॉर्डिंग जो ऑप्शन बैठेगा वो ए और बी ऑप्शन बैठता है राइट आंसर। तो 99 जो है उसमें आंसर आ जाएगा ए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें 100, last question, which of the following statement is not true about the small interfering RNA S I R N A के बारे में। S I R N A is a 21 to 25 nucleotide sequence with 2 nucleotide overhanging at the 3 end. S I R N A is proceed by the R N A protein complex. ये ऑप्शन गलत है इसमें, क्योंकि एस आई आर एन ए जो है वो किसी आर एन ए को जो टारगेट करता है उसके साथ में जाके बाइंड होता है, तो वहाँ पर एक रिस्क कॉम्प्लेक्स बनता है जिसके कारण से टारगेट डी एन ए को क्या कर दिया जाता है, टारगेट आर एन ए को डिग्रेड कर दिया जाता है, जिसके कारण से जीन की क्या होती है, साइलेंसिंग होती है। तो ये जीन को इंटरफेयरिंग या जीन साइलेंसिंग के लिए रूप में यूज में आता है। तो ये रिस्क कॉम्प्लेक्स तो जीन साइलेंसिंग को बढ़ाता है, यहाँ पर प्रोसेसिंग के लिए बता रखा है, तो इसका राइट आंसर बी आएगा जो एक रॉन्ग आंसर है। इस प्रकार से 100 क्वेश्चन कंप्लीट होते हैं। तो जो भी फ्रेंड्स या जो भी मेरे स्टूडेंट्स हैं जो इन वीडियो को देखते हैं वो ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए। चैनल पे फर्स्ट टाइम है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले ताकि इस प्रकार के जो भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन हैं वो आपको टाइम टू टाइम मिलते रहे। और किस टॉपिक के आपको वीडियो चाहिए उसके लिए भी आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। Thank you friends.